नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ हूं विकास कुमार। आज हमारे साथ रजनीश राज ठाकुर जी मौजूद हैं। बेशक आपने नाम से इन्हें नहीं पहचाना होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि रजनीश राज ठाकुर जी भागलपुर के नाथनगर निवासी हैं और कई सारे फिल्मों का निर्देशन कर चुके हैं, कई सारे फिल्मों की कहानी भी लिख चुके हैं। हम आपको बता दें कि तकरीबन चार का चार ऐसी फिल्म जिसको इन्होंने निर्देशन किया, प्यार तूने क्या किया, लव के लिए कुछ भी करेगा, रोड, डरना मना है, बहुत सारे फिल्मों को फिल्मों के लिए इन्होंने कहानी लिखा है। बहरहाल आज हम आपको मिलवाते हैं रजनीश ठाकुर जी से। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका।
धन्यवाद धन्यवाद।
सर, आप भागलपुर की धरती से हैं और ख़ासकर यहाँ पर अगर देखा जाए सर तो अभी के दौर में तो प्रतिभा की कमी नहीं है, लेकिन आपके दौर जिसमें आपने अपना लोहा मनवाया सर, उसके उस दौर में भी प्रतिभा की कमी नहीं थी। तो आज सर आज शहर में मौजूद हैं।
भाई बड़ों का आशीर्वाद चाहूँगा पहले भी अभी भी, और सब लोगों को बहुत सारा प्यार। आ, इस शहर में मेरा बचपन गुज़रा और ये मेरे लिए बड़ी सौभाग्य की बात है कि उस धरती में मेरा जन्म हुआ जो कि प्राचीन धरती है। ये कोई आज का बसा हुआ शहर नहीं है, ये अंगराज कर्ण के समय का है, प्राचीन धरती है। और जैसा आपने कहा प्रतिभा, हाँ प्रतिभा की कमी कभी रही नहीं। उस समय मेरे समय जब मैं गया था बॉम्बे नाइन्टी फाइव नाइन्टी सिक्स की बात होगी, उस समय भी काफ़ी लोग थे। आ, मैं ये कहूँगा कि मैं आ, बहुत लकी रहा, भाग्यशाली रहा कि मुझे जल्दी ब्रेक मिला। पढ़ते पढ़ते इनफैक्ट मैंने मुझे एक चीज़ था दिमाग में कि मैं अभी भी जो बॉम्बे आया हूँ तो मैं पढ़ाई कर रहा हूँ मैं। तो मेरी मदद की अनुराग कश्यप ने। अनुराग कश्यप जो है वो मेरे कॉलेज में मेरा सीनियर हुआ करता था। तो उसने मुझे भेजा सुधांशु मिश्रा के पास। सुधांशु मिश्रा जो है वो सुधीर मिश्रा डायरेक्टर जो है उनके छोटे भाई थे। तो उनके साथ मैं जुड़ा। मुझे मतलब मैं थोड़ा बहुत लिख लेता था, बट थोड़ा बहुत लिखना मतलब थोड़ा बहुत ही, मुझे कभी ये नहीं था कि मैं राइटर बन सकता हूँ।
अच्छा।
ये सुधीर मिश्रा ने मुझमें नोटिस किया। मैंने कहा सर आपने कब देखा? तो कहा जब तुम आ, सीन पढ़ के सुनाते हो, उसमें थे वो अपने आ, क्या क्या नाम हो रहा एक्टर लोगों का, बैंडिट क्वीन वाले जो थे, निर्मल पांडे, वो तो अब रहे नहीं, आशीष विद्यार्थी, स्मृति मिश्रा, तारा भी थी, अखिल मिश्रा, काफ़ी लोग थे।
अच्छा अच्छा।
तो इन लोगों को जब कोई सीन पढ़ के सुनाता होता था तो मुझे बोलते थे। असिस्टेंट्स हम लोग थे करीब पाँच छः थे असिस्टेंट्स, बट सीन सुनाने के लिए मुझे बोलते थे। तो कहा जिस तरीके से तुम सुनाते हो या कभी-कभी तुम कुछ सजेशन देते हो, तुम्हारे अंदर एक राइटर है। तो मैंने कहा सर अब मैं तो ऐसी थोड़ा बहुत ही करता हूँ मैं। तो उन्होंने कहा नहीं, एक काम करो, तुम राइटिंग में जाओ, क्योंकि फिल्म बनाने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है स्क्रिप्ट।
आ, अगर तुम कहानी लिखना सीख लोगे तो वो जो है फिल्म बनाने की सबसे बड़ी विधा मैं मानता हूँ, ऐसा सुधीर जी ने कहा। दूसरी बात उन्होंने कही कि आप एज ए असिस्टेंट जो हैं, आप असिस्टेंट ही रहोगे, आपका ओहदा जो है वो असिस्टेंट कराएगा। आप एक राइटर बनते हो तो आपके पास पैसा भी आएगा, एक अलग तरीके का एक्सपोजर मिलेगा आपको, और कहीं भी आप जाओगे लोगों से मिलने तो लोग बोलेंगे हाँ भाई ये राइटर है, और राइटर की बहुत ज़रूरत है इस इंडस्ट्री में। तो इस तरीके से उनकी दूसरी फिल्म मैंने असिस्ट नहीं की और मैं राइटर बन गया।
सर जहाँ तक फ़िल्मों का बात है, आपने कई फ़िल्मों का निर्देशन किया, कई फ़िल्मों के लिए कहानियाँ लिखा, लेकिन सर ये बहुत सारे लोगों के लिए आश्चर्य की बात हो सकती है, बट मेरे लिए सर ये नॉर्मल सी बात है। लेकिन मेरे लिए आश्चर्य की बात ये है सर कि पहला तो आप बिहारी, दूसरी बात आपका जो बैकग्राउंड रहा है, आपके बाबूजी पिताजी जो है आईएएस अधिकारी रह चुके हैं, तो फिर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है सर एक आईएएस बनना। लेकिन इस तरह का बैकग्राउंड होते हुए और फिर इस फिल्मी दुनिया की ओर रुख मोड़ना, कहीं ना कहीं सर ये मेरे लिए बहुत ही आश्चर्य की बात है।
ये मेरे लिए भी बहुत आश्चर्यजनक बात है, क्योंकि मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहा था, जैसे सारे हम बिहार के लोग करते हैं <clears throat> कि भाई हमको मालूम है कि आगे बढ़ने के लिए पढ़ाई सबसे बड़ा ज़रिया हमारा है, जो हम सब मध्यम वर्ग परिवार के लोग का होता है, चाहे आप बैंक में जाएं या यूपीएससी में या बीपीएससी में, सरकारी नौकरी चाहिए होती है सबको। पिताजी मेरे थे अर्बन डेवलपमेंट में थे वो सेक्रेटरी, तो घर में शुरू से माहौल भी यही था कि सब लोग चाहते थे हाँ भाई आप आईएएस बने, आईएएस मतलब यूपीएससी की तैयारी करें।
यूपीएससी की तैयारी करें।
हाँ, अब हुआ ये कि जब मैंने ग्रेजुएशन कर लिया, मैं कभी भी जो कहते हैं बहुत स्टूडियस स्टूडेंट कि हर दिन पढ़ने वाला, वो मैं नहीं था। लेकिन मैंने ये रियलाइज़ किया कि यूपीएससी ग्रेजुएशन की तरह नहीं है। तो सडनली जो कहते हैं आपकी मेरे पैरों तले ज़मीन खिसकनी, वो बात हो गई कि अब मैं लाइफ में करूँगा क्या, मेरे को समझ में नहीं आया। तो मेरे दोस्तों ने कहा कि तुम्हारी लैंग्वेज अच्छी है, तुम मास कम्युनिकेशन में जाओ। अब जो पत्रकारिता, तो मेरे सामने हालत वो हो गई कि मरता क्या ना करता कि अब तो भाई यूपीएससी तो मेरे से होने वाला है नहीं।
पत्रकारिता।
तो मैंने कहा चलो अच्छी बात है, तुमको कम से कम रियलिटी तो मालूम पड़ गई, तुम गलतफहमी में तो नहीं हो, लेकिन अब करोगे क्या? तो अच्छा मास कम्युनिकेशन, बॉम्बे में सेंट जेवियर में था, जेवियर इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन, वहाँ फिल्म डायरेक्शन का कोर्स, और एक नरसी मोनजी, वो भी बॉम्बे में, वहाँ था एडवर्टीजमेंट का कोर्स। मैंने तीनों जगह एग्जाम लिया, तीनों जगह मेरा रिटर्न में हो गया। सबसे पहले इंटरव्यू हुआ सेंट जेवियर में, वहाँ मेरा इंटरव्यू में जैसे ही हुआ, मैंने कहा अब मुझे ना दिल्ली जाना है ना नरसी मोनजी, मैं यहाँ डायरेक्शन में कोर्स ले रहा हूँ, बेसिकली मुझे तो फिल्म में आना था। और मैंने वहाँ आई कार्ड बनाया और बस एडमिशन लिया। मैंने कहा बम्बई रहूँगा, मैं यहीं काम करूँगा।
सर एट्थ तक की जो पढ़ाई है राजधानी पटना से हुई, उसके बाद फिर ट्वेल्थ जो है आपका, टेंथ जो है उसमें हमारा जो बिहार और झारखंड अभी जो है उसमें बंटवारा नहीं हुआ था, एक ही था।
हाँ।
उस समय के दौर में आपने फिर वहाँ पर वर्तमान के जो झारखंड कह सकते हैं वहाँ पे आपने पढ़ाई किया। उसके बाद सर ट्वेल्थ जो है आपने रेवेंसॉ कटक उड़ीसा से, जहाँ से सुभाष चंद्र बोस ने पढ़ाई की थी, वहाँ वहाँ से आपने फिर पढ़ाई की। तो फिर सर कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लग रहा था कि ये जो दौर बदल रहा है, आप पटना फिर रांची फिर वहाँ, तो कहीं ना कहीं ये दौर भी आपने देखा, तो इसमें से भी हमको लगता है सर कि कहीं ना कुछ ऐसा चीज़ अब खुद को परखने का, जांचने का मौका आपको मिल गया होगा इस अंतराल में सर।
हाँ, ये क्या है, आ, ये बहुत ही मेरा हँसते खेलते बीता, क्योंकि अगर मैं खुद को जांचा और परखा होता इस दौरान तो मुझे समझ में तभी आ गया होता कि मैं पढ़ाई के एक ख़ास तरीके में अच्छा हूँ, लेकिन जो रटंत विद्या होती है उसमें मैं अच्छा नहीं हूँ। ये मेरे किस काम आया कि इतनी जगहों पर मैं रहा और इतने अलग-अलग लोगों से मिला, प्लस हॉस्टल लाइफ देखी, तो ये मेरे लिए जो कहते हैं ना पात्र, किरदार, कहानियाँ, ये मुझे बहुत मदद मिला। अलग-अलग जगह लोगों को अलग-अलग संस्कार, अलग-अलग संस्कृति देखने का जो मौका मिला, तो वो मेरे फिल्मी करियर में काफ़ी काम आया।
सर पहली फिल्म का जो आपने निर्देशन किया, लिखा 2004 में, और वो रिलीज़ 2012 में, तो कहीं ना कहीं सर एक लंबा गैप जो है, एक लंबा गैप नज़र आता है। तो कहने का मतलब सर ये है कि ये जो दूरी है, 2004 में आपने फिल्म लिखा, उसके बाद 12, तकरीबन 6-7 साल की ये दूरी है, तो कहीं ना कहीं ये दूरी जो है सर क्या चीज़ को दर्शाता है?
देखिए क्या है कि लोग जब भी बात करते हैं फिल्म इंडस्ट्री की तो उनको देखते हैं हीरो हीरोइंस, क्योंकि हम कितनी भी कहानियाँ लिखें, कुछ भी करें, जो भी लिखते हैं वो लिखते हैं जो पर्दे पे दिखते हैं उनके लिए। तो ज़्यादातर लोगों को ये लगता है, और लगेगा ही, मुझे भी यही लगता था कि फिल्म जो है वो सिर्फ चमक दमक है, ग्लैमर। लेकिन इस चमक दमक के पीछे बहुत ही एक डार्क साइड है, बहुत अंधकार है, बहुत संघर्ष है, बहुत परेशानी है। लाखों लोग वहाँ पर आते हैं फिल्म इंडस्ट्री में काम करने के लिए। मेरे साथ के कितने लोग हैं जो कि आज भी टीवी सीरियल में ही काम कर रहे हैं, वो फिल्म तक नहीं पहुँच पाए।
संघर्ष की जहाँ तक बात है सर, तो अच्छा हुआ आपने मास कम्युनिकेशन किया, लेकिन इस क्षेत्र में नहीं आए। बल्कि हालांकि वर्तमान दौर की बात करें सर तो पत्रकारिता भी इस चीज़ से अछूता नहीं रहा है। बहुत ही ज़्यादा सर स्ट्रगल पत्रकारिता के भी दौर में है। तो हर क्षेत्र में सर कहीं ना कहीं संघर्ष करना ही पड़ता है, संघर्ष है। लेकिन ख़ास तौर पे सर फिल्मी दुनिया का जो संघर्ष है वो हमें नहीं लगता सर आपसे बेहतर कोई बता सकता है।
हाँ, मतलब मुझसे बेहतर शायद वो बता सकते हैं जिन्होंने और ज़्यादा संघर्ष किया हो। <laughs> तो
बिल्कुल सही सर। अभी के दौर में सर कितना आसान है, क्योंकि आज के दौर में खासकर अपना शहर भागलपुर जो है, बहुत सारे बच्चे यहाँ से भी, यहाँ पे नेहा शर्मा अभिनेत्री जो आज बॉलीवुड में भागलपुर की हैं, और भागलपुर से और भी बच्चे जो हैं डांस के क्षेत्र में, गायकी के क्षेत्र में बहुत सारे बच्चे बड़े पदों शो में पहुँचे भी हैं। लेकिन सर अभी जो बच्चे अपने शहर में, कोई बड़ा शहर नहीं है सर, अपना छोटा शहर है, लेकिन बच्चे, प्रतिभा तो सर उम्र की मोहताज होती नहीं है, बच्चे संघर्ष कर रहे हैं और उनको ये चीज़ पता नहीं है आगे की दुनिया क्या है, क्योंकि छोटा शहर सर उतना सारा विकल्प नहीं हमारे पास, हम लोगों के पास। तो वैसे बच्चे जो एक्टिंग के क्षेत्र में, फिल्मी दुनिया में, डांस में, गायकी के क्षेत्र में, बहुत सारे क्षेत्र में जो जाना चाहते हैं और वो अभी संघर्ष कर रहे हैं, तो खासकर उन बच्चों के लिए, उन युवाओं के लिए सर क्या संदेश रहेगा रजनीश राज ठाकुर का?
देखिए, लाइन में एक ही चीज़ निश्चित है और वो कि ये अनिश्चित लाइन है। इससे बड़ा अनिश्चित लाइन या इससे ज़्यादा अनिश्चितताओं से भरा हुआ आ, पेशा शायद ही कोई होगा, शायद ही कोई होगा।
अभी सर सबसे बड़ी बात है कि ऐसे भाषा की जहाँ तक बात है सर, तो कोई भी भाषा बुरी नहीं होती है, चाहे वो क्षेत्रीय भाषा हो या फिर राष्ट्रीय भाषा हो। बट हमारा जो सर बिहार की जो भाषा है, कहीं ना कहीं हमारा जो एक्सेंट है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करता है, खासकर मीडिया लाइन हो या फिर फिल्म लाइन हो, ये दोनों लाइन सर ऐसा जिसमें भाषा की पकड़ बहुत ही ज़रूरी, खासकर जहाँ कहानी लिखना, तो इसमें तो और ही भाषा की जो है एक बहुत बड़ी पकड़ जो है वो। तो मेरा सवाल यहाँ पे ये है सर कि जो बच्चे बहुत सारे टैलेंट से भरपूर हैं, प्रतिभा उनमें भरी पूरी है, लेकिन वो इस चीज़ को भूल जाते हैं कि कहीं ना कहीं हमारा भाषा जो है वो फैक्टर करेगा आगे, और आगे उनको कहीं ना कहीं रुकावट आती है। बेशक वो सीख लेते हैं, मैंने भी सीखा, आपने भी सीखा होगा। तो पहले इस चीज़ को सर क्यों ना देखा जाए, या तो फिर इसको इस नहीं देखा जाए, या फिर बच्चों को इन पे मेहनत करनी चाहिए। तो भाषा हमारा जो है, मैं पहले कह चुका हूँ कि भाषा जो है कोई भी भाषा बुरी नहीं होती है, चाहे वो क्षेत्रीय भाषा हो या राष्ट्रीय भाषा हो, भाषा बुरी नहीं होती है। लेकिन सर सवाल ये है कि कहीं ना कहीं ये आड़े ज़रूर आता है, खासकर फिल्म और मीडिया लाइन में।
हाँ, ये अगर समस्या है तो ये इसका निदान भी है और मैं ये कहूँगा कि ये हमारा हमारे लिए ये समस्या नहीं है, ये उल्टा हमारे लिए एक पॉजिटिव या प्लस पॉइंट है, क्योंकि हम बिहार, यूपी, एमपी, राजस्थान, हिमाचल, ये कुछ छः सात स्टेट्स हैं जो कि हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स हैं। खाली ये कि हमारे जो एक्सेंट उच्चारण, वो हिंदी में कहीं एक रुकावट है।
है।
उसको ओवरकम करने के लिए, उससे उबरने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। पहले तो सिर्फ टीवी हुआ करता था, अब तो आपके पास मोबाइल है, अखबार, हाँ अखबार भी है, बट अखबार जहाँ तक बात है उच्चारण की, तो उच्चारण तो आप टीवी में जो लोग news पढ़ते हैं, अगर आप उसको देख कर आप करेंगे तो आपका
अखबार है। आधुनिकता का दौर है सर, पास में टीवी है, फ़ोन है तो वो टीवी है।
हाँ, तो वो देखकर जो है आप अपने इसमें उच्चारण में सुधार ला सकते हैं। जबकि आप देखेंगे हिंदी भाषी होना ये अपने आप में एक वरदान है, क्योंकि वहाँ पर आज भी जो है वो राइटर्स की कमी है।
सर आज सिल्क टीवी के माध्यम से भागलपुर से जुड़ी कुछ आपकी यादें हैं जो कि ताज़ा करना चाहते हैं आप।
भागलपुर से जुड़ी तो मेरी सारी यादें, मैं यहाँ पे पैदा हुआ और सारी यादें जो है वो यहीं की हैं, बाकी जगह तो मैं मतलब भटकता रहा हूँ, भूलता रहा हूँ। यादें <laughs> भागलपुर की हैं, यहीं घर के पास में इमली का पेड़, वहाँ से इमली तोड़ के खाना, हर एक दशहरा में आना, जितनी भी यादें हैं सब अच्छी यादें यहाँ की हैं और यादें ही अब रह गई हैं भागलपुर की। अब उन यादों को दोबारा मैं चाहता हूँ कि अपने प्रोफेशन में तरोताज़ा करूँ, जो यहाँ की कहानियाँ हैं, यहाँ का टैलेंट है, अगर उनको मैं जोड़ सकूँ तो मैं ये अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझूँगा, समझूँगा कि इस माटी को कुछ तो मैं वापस दे पाया, आ, और कुछ ही दे पाऊँगा। बहुत कुछ एक इंसान माटी को क्या दे सकता है। यहीं के हम आए हैं और इसी में मिल के जाएंगे, तो यही है, माटी का कर्ज कोई कभी चुका नहीं पाया है। हाँ, लेकिन यादें तो जो हैं वो सारी यादें वो मेरी भागलपुर की हैं, अच्छी यादें।
दशहरा यानी दुर्गा पूजा, हर साल दुर्गा पूजा के समय में आपका आना होता है शहर, तो सर बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे आपके जो बचपन में एक साथ हों, तो आज कहीं ना कहीं सब अलग अलग जगह पर होंगे, लेकिन कुछ आज भी आपसे जुड़े होंगे, तो कहीं ना कहीं एक माहौल सा रहता होगा, नहीं यार आज तो फिल्म लाइन में कहानी कहानी लिख रहे हैं, फिल्म के लिए निर्देशन कर रहे हैं, तो एक वो सा जो माहौल बनता होगा सर कहीं ना कहीं आपके लिए, तो खैर भागलपुर वो फिर बचपन में वो आपको ढकेलता होगा।
हाँ, वो आता है। और क्या है कि अब वो लोग भी सब व्यस्त हो गए हैं, हर कोई किसी की नौकरी, उनका परिवार, कोई इलाहाबाद में, कोई कानपुर में, कोई दिल्ली में, और कुछ लोग यहाँ भी हैं। लेकिन अब ये हो गया कि मेरा भी आना जाना कम हुआ, पहले जैसा रहा नहीं, ना पहले जैसे उनकी ज़िंदगी रही, सब लोग परिवार में उलझ गए। तो ज़िंदगी ने हमें बहुत उलझा <laughs> दिया, लेकिन जो समय बीता था हमारा बचपन का, वो बड़ा अच्छा था। हाँ, जब यहाँ आता हूँ आज भी तो ये ज़रूर लगता है कि जो शहर की भागदौड़ है उससे कहीं अलग यहाँ का जीवन अभी भी है। भले ही वो पुरानी वाली बात नहीं रही, वो रहेगी भी नहीं, बहुत अपनापन है।
सर दौर की एक खासियत होती है कि वो बदलता ज़रूर है और जब वो सर बदलता है तो सब कुछ बदल देता है।
हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, सब कुछ बदलता है और उसके हिसाब से हमारी सोच भी बदलती है बदलती है।
बदलती है।
लेकिन फिर भी उन पुराने दोस्तों, उन पुराने लोगों से मिल के लगता है कि अभी भी सब कुछ नहीं बदला है, थोड़ा बहुत बदला है।
थोड़ा बहुत बदला है। बहरहाल हमारे साथ थे भागलपुर नाथनगर निवासी रजनीश ठाकुर, रजनीश राज ठाकुर जी, और इन्होंने 2011 में लूट और 2012 में मेरे दोस्त पिक्चर अभी बाकी है जैसे फिल्मों का निर्देशन किया। और कहानी जो इन्होंने लिखा फिल्म के लिए, चार कहानी जो है, चार फिल्म इनकी जो प्रकाशित हुई है, रिलीज़ हुई है, उनमें से प्यार तूने क्या किया 2000 में ये फिल्म आई थी। लव के लिए कुछ भी करूँगा ये फिल्म 2001 में आई थी। रोड 2003 में फिल्म आई थी। डरना मना है 2004 में फिल्म आई थी। तो चार फिल्मों और दो कहा फिल्मों के लिए इन्होंने निर्देशन भी किया है। तो बहरहाल हम रजनीश राज ठाकुर जी से भी चाहेंगे कि हमारे शहर भागलपुर की जो भी प्रतिभाएं हैं, बच्चे हैं, प्रतिभावान बच्चे हैं, उनको कहीं ना कहीं इनका सहारा मिले। और इन्होंने बताया भी कि मैं अपनी माटी के लिए कुछ तो नहीं, बहुत कुछ तो नहीं, कुछ तो करूँगा और अंततः इन माटी का मैं कहीं ना कहीं वो चुकता करूँगा जो मेरा बनता है। तो मेरा भी यही है, रिक्वेस्ट है, गुजारिश है रजनीश राज ठाकुर जी से कि यहाँ के बच्चों के लिए भी आप कुछ ज़रूर करें। और हम भी चाहेंगे आपको हमारा ये रजनीश राज ठाकुर जी से मुलाकात जो है कैसा लगा, नहीं लगा, हाँ लगा, आप कमेंट सेक्शन में जाके हमें ज़रूर बताइएगा। और आप सिल्क टीवी पे आप में देख सकते हैं, मेरा नाम विकास कुमार सिंह और हमारे साथ हमारे सहयोगी कैमरामैन सलमान अनवर मौजूद हैं। और अगले एपिसोड में हम कोशिश करेंगे कि शहर में जो भी बड़े चर्चित चेहरे न शख्सियत आए, मैं उनसे आपको रूबरू कराऊं। बहरहाल आज रजनीश राज ठाकुर जी के साथ इतना ही। बने रहिए सिल्क टीवी के साथ। नमस्कार।